Hello friends, NCERT history MCQ series में आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास एट्थ का चैप्टर वन, कैसे, कब और कहाँ। इसका पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन वन, हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का कार्य रॉबर्ट क्लाइव ने जेम्स रेनेल को दिया था, जो कि सही है। रॉबर्ट क्लाइव भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, यह कथन यहाँ सही नहीं है। रॉबर्ट क्लाइव भारत का प्रथम गवर्नर था, गवर्नर जनरल जो है वह वॉरेन हेस्टिंग्स था। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था, यह सही है। ऑप्शन वन और थ्री यहाँ सही है। नेक्स्ट है, a history of India, a history of British India नामक पुस्तक निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई? यह पुस्तक जेम्स मिल के द्वारा लिखी गई थी। जेम्स मिल ने जो है a history of British India नामक पुस्तक तीन विशाल खंडों में लिखी थी, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश के आधार पर। नेक्स्ट है, अंग्रेजों द्वारा सरकारी रिकॉर्ड को संभाल कर रखने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, अंग्रेजों द्वारा महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार और संग्रहालय जैसे संस्थान बनाए गए, जो कि सही कथन है। प्रत्येक सरकारी विभाग की कार्यवाहियों के दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती थी, जिन्हें खुश नवीसी के माहिर लिखते थे, यह भी सही है। अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं, यह भी सही है। सभी कथन जो है वे यहाँ पे सही हैं। अगला चैप्टर है व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के शक्तियों के आगमन का सही क्रम निम्न में से कौन सा है? तो सही क्रम है ऑप्शन डी, सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, उसके बाद डच, फिर अंग्रेज और फिर फ्रांसीसी। पहली बार यूरोप से भारत तक पहुंचने के समुद्री मार्ग का पता वास्को डी गामा नामक खोजी यात्री द्वारा लगाया गया था। यह यात्री निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित था? यह पुर्तगाल से संबंधित था। सत्रहवीं शताब्दी के प्रथमार्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में विचार कीजिए। कथन वन, ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व से व्यापार करने का एकाधिकार प्राप्त था, जो कि सही है। भारत के बने बारीक सूती कपड़े और रेशम की यूरोप के बाजारों में बहुत अधिक मांग थी, यह कथन भी सही है। इस समय तक पुर्तगाली भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुके थे, यह भी सही है। तीनों कथन सही हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कंपनी ने मुगल अफसरों को रिश्वत देकर कालिकाता गांव की जमींदारी खरीदी थी, जो बाद में कलकत्ता बना, जो कि सही है।
कंपनी ने मुगल बादशाह औरंगज़ेब से फरमान प्राप्त किया, जिसके अनुसार वह और कंपनी के अफसर जो निजी तौर पर व्यापार चलाते थे, दोनों बिना शुल्क चुकाए व्यापार कर सकते थे। यह कथन यहाँ सही नहीं है। मुगल बादशाह औरंगज़ेब से फरमान प्राप्त किया था, उसके अनुसार सिर्फ़ कंपनी जो है वह बिना शुल्क व्यापार कर सकती थी। कंपनी के अफसर जो निजी तौर पर व्यापार चलाते थे, वे नहीं कर सकते थे। तो ऑप्शन वन यहाँ राइट है। नेक्स्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा बंगाल के नवाबों का सही कालक्रम है? सबसे पहले बंगाल का नवाब था मुर्शिद कुली खां, उसके बाद अलीवर्दी खां, उसके बाद सिराजुद्दौला। ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाबों के मध्य युद्ध के कारणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नवाबों ने कंपनी से व्यापार के अधिकार के बदले में नजराने की मांग की, जो कि सही है। नवाबों ने कंपनी को सिक्के ढालने का अधिकार तो दिया, परंतु कंपनी की किलेबंदी को रोक दिया। यह कथन सही नहीं है। नवाबों ने सिक्के डालने का अधिकार भी नहीं दिया था और कंपनी की किलेबंदी को रोक दिया था। ऑप्शन वन ठीक सही है। प्लासी के युद्ध के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने कंपनी की सेना का नेतृत्व किया था, जो कि सही है। सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफ़र की टुकड़ियों ने इस युद्ध में हिस्सा नहीं लिया था। यह कथन भी सही है। इस युद्ध के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया तथा मीर जाफ़र को नवाब बनाया गया, यह भी सही है। सभी कथन सही हैं। बक्सर के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, यह युद्ध कंपनी और मीर जाफ़र के मध्य लड़ा गया। यह कथन सही नहीं है। यह कंपनी और मीर कासिम के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में कंपनी की जीत के बाद मीर कासिम को नवाब बनाया गया। यह कथन भी गलत है। इस युद्ध के बाद जो है मीर जाफ़र को नवाब बनाया गया था। इस युद्ध के बाद अब नवाब को हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को चुकाना तय हुआ। यह कथन सही है। ऑप्शन थ्री सही है। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्राप्त होने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, बक्सर के युद्ध के बाद बंगाल के नवाब ने कंपनी को बंगाल का दीवान नियुक्त कर दिया। यह कथन सही नहीं है। इस युद्ध के बाद जो है मुगल सम्राट ने बंगाल का दीवान नियुक्त किया था, न कि बंगाल के नवाब ने। बंगाल की दीवानी मिलने के बाद व्यापार की चीज़ें खरीदने के लिए कंपनी को ब्रिटेन से सोना लाने की ज़रूरत नहीं रही। यह कथन सही है। ऑप्शन टू जो है वह सही है। नेक्स्ट है, बक्सर के युद्ध के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिडेंट तैनात कर दिए। इन रेजिडेंटों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? कथन वन, ये कंपनी की राजनीतिक या व्यावसायिक प्रतिनिधि होते थे, जो कि सही है। इनके माध्यम से कंपनी के अधिकारी भारतीय राज्यों के भीतरी मामलों में दखल देते थे। यह कथन भी सही है। दोनों ही कथन सही है।
सहायक संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस व्यवस्था को स्वीकारने वाली रियासतों को स्वतंत्र सेनाएँ रखने का अधिकार नहीं होता था, जो कि सही है। इस संधि के तहत रियासतों को सुरक्षा के बदले कंपनी द्वारा रखी गई सहायक सेना का खर्च कंपनी को चुकाना पड़ता था, यह भी सही कथन है। रियासतों द्वारा इस संधि की शर्तों में तय रकम न दे पाने पर जुर्माने के तौर पर उनका इलाका छीन लिया जाता था, यह कथन भी सही है। तीनों ही कथन सही है। मैसूर रियासत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, हैदर अली और टीपू के समय मालाबार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियासत के नियंत्रण में था, जो कि सही है। टीपू सुल्तान को शेर ए मैसूर कहा जाता था, यह कथन भी सही है। टीपू ने अपनी सेना के आधुनिकीकरण के लिए डचों की सहायता ली, यह कथन सही नहीं है। टीपू ने सेना के आधुनिकीकरण के लिए फ्रांसीसियों की सहायता ली थी, न कि डचों की। ऑप्शन वन और टू सही है। नेक्स्ट है, आंग्ल मैसूर युद्धों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? मैसूर तथा अंग्रेजों के बीच चार युद्ध हुए, जो कि सही है। तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध में हुई संधि के अनुसार टीपू के दो बेटों को अंग्रेजों ने बंधक के रूप में अपने पास रख लिया, यह कथन भी सही है। चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद मैसूर का राजकाज पुराने वोडियार राजवंश के हाथों में सौंप दिया गया, यह कथन भी सही है। तीनों ही कथन सही है। नेक्स्ट है, मराठों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मराठों का दिल्ली प्रशासन का सपना पानीपत की तीसरी लड़ाई में टूटा, यह कथन सही है। पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वह मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था, जिसमें मराठों की बुरी तरह हार हुई थी और इस हार के बाद जो है वह उनका दिल्ली प्रशासन का सपना जो है पूरी तरह से टूट गया था। मराठा सरदार एक पेशवा के अंतर्गत एक कन्फेडरेसी के सदस्य थे, जो कि सही है। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध सालबाई की संधि के साथ समाप्त हुआ, यह कथन सही नहीं है। सालबाई की संधि के साथ प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त हुआ था और दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध जो है वह देवगांव की संधि के साथ समाप्त हुआ था। तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध के बाद पेशवा को कानपुर के पास बिठूर में पेंशन पर भेज दिया गया, यह भी सही है। ऑप्शन वन, टू और फोर जो है वे सही है। कथन एक, कंपनी ने एक लंबी लड़ाई के बाद अफगानिस्तान पर अपना अप्रत्यक्ष नियंत्रण स्थापित किया, जो कि सही है। कंपनी को भय था कि रूस उत्तर पश्चिमी हिस्से से भारत को अपने प्रभाव में ले सकता है, यह कथन भी सही है। दोनों ही कथन यहाँ पे सही है और आर जो है वह ए का सही स्पष्टीकरण है।
लॉर्ड डलहौजी को विलय की नीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, इस नीति के अंतर्गत किसी शासक जिसका कोई पुरुष वारिस नहीं है की मृत्यु होने पर उसकी रियासत कंपनी के भूभाग का हिस्सा बन जाती थी, जो कि सही है। इस सिद्धांत के आधार पर सबसे पहले अवध का विलय किया गया। यह कथन सही नहीं है। सबसे पहले सतारा का विलय किया गया था। अवध को तो आगे चलकर कुशासन का आरोप लगाकर जो है वह मिलाया गया था। नेक्स्ट है, गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स के काल में हुए प्रशासनिक सुधारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वारेन हेस्टिंग्स ने प्रत्येक जिले में एक फौजदारी तथा एक दीवानी अदालतों की स्थापना की, जो कि सही है। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत एक सर्वोच्च न्यायालय के साथ साथ कलकत्ता में अपीली अदालत, सदर निजामत अदालत की स्थापना की गई है, भी सही है। दोनों ही कथन सही हैं। अंग्रेजी गवर्नरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? कथन वन, रॉबर्ट क्लाइव को इंग्लैंड लौटने के बाद ब्रिटिश संसद में भ्रष्टाचार के आरोपों की सफाई देनी पड़ी थी। यह कथन सही है। वॉरेन हेस्टिंग्स जब इंग्लैंड लौटा तो उस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चला था। यह कथन भी सही है और यह मुकदमा सात साल तक चला था। भारत में लॉर्ड हेस्टिंग्स के नेतृत्व में सर्वोच्चता की एक नई नीति शुरू की गई। यह कथन भी सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन कित्तूर में अंग्रेज विरोधी आंदोलन के नेतृत्व से संबंधित है? इस विद्रोह से संबंधित है रानी चेन्नम्मा रायन्ना, ए और बी दोनों। इसी के साथ जो है हमारी आज की वीडियो कंप्लीट करते हैं। धन्यवाद।